दोस्तों मुझे काफी इसारे कमेंट आते हैं और आप में से ज़ादा तर लोगों के साथ में समस्या है जो आल्मोश्ट एक ही जैसी है कि सामने वाले को आप अपनी बात बोलते हैं तो उसे एक बार में समझ भी नहीं आती है बार बार आपको बात को repeat करना पड़ती है कहीं लोग के रहें कि सामने वाला बार बार पूछता है कि आपने क्या बोला क्या बोला आपके शब्द उसको clear सुनाई नहीं देते हैं या इस तरह की बहुत सारी चीजें बहुत सारी प्रॉबलम मैंने कमेंट्स में पड़ी हैं तो इन सबका मैं आपको इस वीडियो में जवाब देने की कोशिश करता हूँ और अगर आप इन पॉइंट्स को follow करें तो दीरे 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 आपको महरत हासिल हो जाएगी एकदम clear बोलने के लिए और सबस्ट बोलने के लिए फिर कोई आप से नहीं पूछेगा कि आपने क्या बोला या कोई भी आपको बार-बार बात को repeat करने के लिए नहीं बोलेगा तो इन पॉइंट्स को अपन इस तरह से लेते हैं कि सबसे पहले आप जो भी बोलना चाह रहे हैं वो क्लियर होना चाहिए और कॉंसाइस होना चाहिए यानि कि आप जो बोलना चाहते हैं वो एक्टम संख्षिप में बोलें अननेसेसरी इसको बहुत लंबा ना खीचें कम शब्दों में बोलें लेकिन साफ साफ बोलें आराम से बोलें और बिल्कुल भी लंबा खीशने की और उसमें क्या होता है कि सुनने वाला थोड़ा बोरिंग मोड में आ जाता है तो वो आपकी बात सुनना नहीं चाहता है और जब वो आपकी बात सुनना नहीं चाहता है तो उसका ध्यान कहीं और जाता है तो उसे आपकी बात पे ध्यान नहीं होने के कारण उसको बार बार पूछना पड़ता है कि आपने क्या बोला फिर दूसरा है कि आपका वाइस मॉडिलेशन होना चाहिए क्लियर वाइस मॉडिलेशन यानि कि आपका आवाज का जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो सही होना चाहिए कई बार हम आवाज में बिना मतलब कि उतार चड़ाओ लेकर आ आवाज में उतार चड़ाओं की जरुत होती है कवीताओं में शायरी में लेकिन जब हम जन्रलमग बात करते हैं तो अनावाश्चरुपर उससे उतार या चड़ाओं का इस्तेमाल ना करें, आवाज को कम ना रखें, आवाज को नार्मल या तेज वार्ल्व से रहें ताकि आदमी को दो बार नहीं पूछना पड़े को आपने क्या बॉला था और कि आप Agora dausp sich करें अपनी बात की स्पीड को खऊंब लोग मिनने आपको बताया कि अपनी बात कोní बात को सुननी पाया या हरवड़ी में हमारी आवाज खराब हो गई तो आपको खुद को भी रिपीट करना पड़ता है सामने वाले को भी समझ में नहीं आया तो वो भी आपसे रिपीट करने के लिए कहता है तो आप अपनी बोलने की जो स्पीड है यानि कि प्रती मिनिट जो आपकी शब्दों की संख्या है अगर आप साठ सब्द बोलते हैं तो उसको 30 पर या 20 पर लेके आईए आराम से बोलिए क्योंकि अगर आपकी बात में दम हैं तो सुनने वाला कहीं भागने वाला नहीं है आप क्यों जल्दी बोलने की कोशिश करते हैं आप कहीं बारी सुचते के यार हम जल्दी जल्दी नहीं बोलेंगे तो सामने वाला भाग जाएगा हमारी बात को सुनने के बज़ाए वो कुछ अपनी बात बोलने लगेगा तो उस चीज़ से बचें आराम से बोलिए और साफ सब बोलिए फिर अगला है कि आप अपने आई कॉंटेक्ट और बोडी लेंग्वेज का इस्तेवाल कीजिए जब भी आप कुछ बोल रहे हैं तो जिसको भी आप बोल रहे हैं आप उसकी आँखों में देखके बात कीजिए आप जब आँखों में देखके बात करते हैं सामने वाला भी आपकी आँखों में देखता है तो उसका ध्यान जो है ना mental attention आपके साथ में connect हो जाता है तो जो बात आप बोल रहे हैं ना वो direct उसके दिमाग में जाती है अगर आप उसकी आँखों में देख रहे हैं और वो कहीं और देख रहा है तो निश्चेत रूप से वो आपकी बात पर ध्यान नहीं दे रहा है और अगर वो आपको देख रहा है लेकिन आप कहीं और देखके बात कर रहा है तो भी आपकी बात उसके दिमाग में जाने वाली नहीं है तो eye contact बहुत जरूरी है दूसरी बात जो भी आप बोल रहे हैं उसके लिए सकारात्मक body language का use करें क्योंकि जैसे जैसे आप बोलते हैं अगर उसी style में आप अपनी body language वेज़े हाथ पेर चेहरे के मनोभाव लेकर आते हैं तो सामने वाले को आपकी बात समझ्य में दुगनी आसानी हो जाती है या आप अप इसको अपनी बातको दुगनी तरीके से बोल रहें, तो एक त suppression से आप अपनी बात को या मैं जो बोल रहे हैं या आप बीच बीच में फीडबेक लेते रही है इसे क्या होगा कि फीडबेक लेने से सामने वाले का भी माइंड रिफ्रेश होता रहेगा और बार-बार उसका अटेंशन आपकी तरफ और ज्यादा घहरा होता जाएगा तो फीडबेक लेना बहुत जरूरी है क्यों कि केवल आपको पता नहीं है जैसे आप सामने वाले से पूछते हैं कि क्या आप मुझे सुन रहा है या आपको मेरी बात समय आ रही है तो उसका एकदम अटेंशन अगर कहीं और चला गया है तो आपकी तरफ आ जाता है फिर अगला है धेरे रखें जैसा कि मैंने बताया कि बोलते स बोले सबसे पहली बात कि आप अपने मन में थोड़ी शांती रखें बोलने के पहले तो सामने वाला आपकी बात को शांती से समझ जाएगा अगर आपके मन में उथल पुथल मच रही है आपके मन में हरवड़ी मच हुई है तो सामने वाला आपकी बात को क्या समझेगा तो आप आफिस में इस तरह का कोई conversation या communication कर रहे हैं तो आफिस का थोड़ा सा rule change हो जाता है आफिस में बात करते समाएं आप हमेसा दो चीजों का ध्यान रखें कि professional भाषा का use करें या जो बिल्कुल भी ओप्चारिक भाषा का आप use करें ओप्चारिक शब्दों का use करें केजूल सब्दों का इस्तेमाल ना करें तो आपका communication अच्छा होगा और दूसरा जब भी आप office में बात कर रहे हैं तो visual aids का इस्तेमाल करें जैसे कि आपको एक्सेल शीट पर दिखाके भी आप बात कर सकते हैं powerpoint पर भी आपको दिखाकर आप बात कर सकते हैं कोई slides दिखाकर आप बात कर सकते हैं या mostly लोग क्या करते हैं कि एक paper लेते हैं और जो जो बोलते जा रहे हैं वो एक paper पे भी लिखते चले जाते हैं या आप एक board का इस्तिमाल कर सकते हैं मतलब वो जो बोल रहा है वो तो आप कानों से सुनी रहें प्लस वो जो बोलना चाहरा है या जो समझाना आपको चाहरा है वो copy paint पर साथ-साथ लिखता चले जाता है कि आप इतने की premium लेंगे इतने की premium आएगी यह वाली policy लेंगे तो इसका इतने साल में यह खर्चा आएगा आपको वो एक paper पर समझाता चले जाता है साथ-साथ जो जो बोल रहा है तो क्या होता है कि वो double contact हो जाता ना एक तो उसका body language प्लस paper और जो बोल रहा हो ही तो उसकी बात को हम तेजी से समझ पाते हैं और यह चीज उनको training में भी सिखा ही जाती है तो यही चीज में आपको बता रहा हूं कि आप अपनी बात को सामने वाले के सामने और अच्छे से रखना चाहते हैं तो आप notes का या visual ads का इस्तेमाल कीजिए एक plain paper का या board का इस्तेमाल कीजिए जैसे अभी में भी यह कर सकता था कि आपको बताते वक्त में इन सब points को एक board पर लिखता जाता तो tension और जाता हो जाता पर मुझे उम्मीद है कि मेरे इस single mode से भी आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं आपको क्या कियाना चाहता हूं दूसरा बात है कि आप अगर आप दोस्तों के बीच में बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है जब दोस्तों के बीच में बात कर रहे हैं तो और आपके दोस्ते जिस वे में समझ सकते हैं जिस बात को उस तरीके से आप उनको समझाने की कोशिश करिए और ध्यान रखिए कि दूसरा आपकी बात को तभी ध्यान से सुनेगा जब आपने उसकी बात को ध्यान से सुनी हुई है यानि कि एक mutual understanding होती है अगर आप उसकी बात को ध्यान से नहीं सुन रहे हैं तो वो भी आपकी बात को ध्यान से नहीं सुनेगा तो अच्छे communication में ध्यान से सुनना भी उतना ही ज़रूरी होता है जितना सामने वाले को अपनी बात को अच्छे से समझाना तो खुल मिलाके में सारांस में ये कहूँ कि आपको अपने एक एक शब्द को एकदम साफ साफ और एकदम आराम आराम से बोलना है तब ही सामने वाला आपकी बात को समझेगा अगर इन में से आप किसी भी point को skip करते हैं तो फिर बापिस से वही दिक्कत आएगी तो आप कोशिश कीजिए मैंने जो points बता हैं उन पर practice कीजिए और आगे मुझे बताईए comment में कि आपको ये helpful रहा या नहीं अगर नहीं रहा तो मुझे बताईए कि आगे और क्या problem आ रही है मैं अगले वीडियो में उसको clear करने की कोशिश करूँगा धन्यवाद मिलते हैं किसी और वीडियो में जैहिंद